Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. तो बैंक में जॉब करना बहुत सारे लोगों का ख्वाब होता है, तो आप अपने ख्वाब को सच में बदल सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जैसी बैंक ने कुल 5000 से अधिक पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया है और इसके लिए जो सामान्य स्नातक हैं वो आवेदन कर सकते हैं। सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। पहले आप वीडियो को एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर जो पदों की संख्या है वो 5008 है और ये जो पद हैं ये जूनियर एसोसिएट क्लर्क के हैं, Customer Sales and Support के लिए। आप आवेदन कब से कब तक कर सकते हैं? तो 7 सितंबर से आवेदन शुरू हो चुके हैं और आप 27 सितंबर तक आवेदन कर पाएंगे। देखिए एग्ज़ाम डेट भी आ चुकी है। एग्ज़ाम डेट में जो प्री की एग्ज़ाम होनी है, जिसको आप Phase 1 कहेंगे, तो Phase 1 का जो एग्ज़ाम होगा वो नवंबर में होगा। Phase 2 यानी कि जो Mains का एग्ज़ाम होगा वो दिसंबर में होगा। तो नवंबर में प्री की परीक्षा और दिसंबर में Mains की परीक्षा करवाई जाएगी। एज कितनी होनी चाहिए? तो देखो फ्रेंड्स, एज की गणना की जाएगी 1 अगस्त 2022 से। 1 अगस्त 2022 को जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनकी एज 20 से लेकर 28 साल के बीच में होनी चाहिए। OBC को 3 साल की छूट है, यानी कि OBC की एज 1 अगस्त 2022 को 20 से लेकर 31 साल की होनी चाहिए। एससी और एसटी को 5 साल की छूट मिली है, यानी कि एससी और एसटी कैंडिडेट अगर उनकी उम्र 1 अगस्त 2022 को 20 से लेकर 35 साल के बीच में है तो वो आवेदन कर पाएंगे। ध्यान रखिए कि इसके लिए जो योग्यता है आवेदन करने के लिए, जो शैक्षिक अर्हता है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उसमें अगर आप ग्रेजुएट हैं या फिर आप अंतिम वर्ष के स्टूडेंट हैं, अपीयरिंग हैं, और अंतिम वर्ष का जो रिजल्ट है वो 30 नवंबर तक आ जाएगा, तो ऐसी कंडीशन में आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि या तो ग्रेजुएट पास आउट हो या फिर अपीयरिंग हो, लेकिन अपीयरिंग वालों के साथ एक शर्त है कि उनका रिजल्ट हर हाल में 30 नवंबर 2022 तक अगर आ जाए, ऐसा उन्हें लगता है, तो वो आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो कुल पद हैं ये अलग-अलग स्टेट के लिए हैं, तो लोकल भाषा का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कि अगर आपको हिंदी आती है तो आप यूपी के लिए आवेदन कर सकते हैं, इसके अलावा बिहार के लिए भी, दिल्ली के लिए भी कर सकते हैं, एमपी के लिए कर सकते हैं। तो जहाँ पर भी आप, यानी कि जिस भी, अ, स्टेट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको हिंदी आती है और आपने तमिलनाडु के लिए आवेदन कर दिया है। तो शुल्क कितना होगा? शुल्क थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा आपको। जनरल, OBC और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को फीस देनी है सात सौ पचास रुपये। एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट को कोई फीस नहीं देनी है। नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा आपको? तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ पर जाकर चेक कर लीजिए, क्लिक करिए, पीडीएफ आपकी मोबाइल में आ जाएगा। आपको पता चल जाएगा कि आप जिस स्टेट के बारे में सोच रहे हैं वहाँ पर कुल मिला के कितनी सीटें हैं। जैसे कि बात करें अगर हम यहाँ पर यूपी के बारे में कि यूपी में कितनी सीटें हैं, तो आपको मैं बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, यूपी के लिए कुल सीटें कितनी हैं? 631 सीटें यूपी के लिए हैं। इसमें जनरल को मिल रही हैं दो सौ अट्ठावन, इसके बाद OBC को 170, एससी को 133 और एसटी के लिए 7 सीटें हैं। इसी प्रकार से अगर हम बात करें उत्तराखंड के बारे में, तो उत्तराखंड के लिए जो कुल सीटें हैं वो हैं 120। अगर हम बात करें एमपी के बारे में, तो एमपी के लिए कुल सीटें कितनी हैं? तीन सौ अट्ठानवे सीटें हैं, 398। तो इस प्रकार से जो अलग-अलग स्टेट हैं उनके लिए अलग-अलग सीटें हैं और ऑल ओवर जो कुल सीटें हैं उन सीटों की संख्या कितनी है? 5008। कुल मिला के 5008 सीटें हैं। तो आप उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, कोई भी स्टेट हो वहाँ पर जाकर आप नोटिफिकेशन चेक कर लेना, फिर आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। कैटेगरी वाइज जो वैकेंसीज हैं वो भी देख लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, कुल यहाँ पर जो सीटें हैं वो 5008 हैं और इन 5008 सीटों में जनरल को दी गई हैं 2143, OBC को 1165, ईडब्ल्यूएस के लिए 490 सीटें, एससी के लिए 743 सीटें और एसटी के लिए चार सौ सड़सठ सीटें हैं। तो सीटें कम नहीं हैं। आप देखेंगे जब आप यूपीपीएससी या फिर यूपी ट्रिपल एससी की जो वैकेंसी जाती हैं तो उसके मुताबिक तो सीटें काफ़ी अच्छी हैं। ऐसा नहीं है कि आपको प्रयास नहीं करना चाहिए, मैं तो कहूँगा कि आपको प्रयास ज़रूर करना चाहिए। चयन प्रक्रिया, चयन प्रक्रिया कैसे होगी? सबसे पहले आपकी नवंबर में एक प्री की परीक्षा करवाई जाएगी। जो लोग क्वालिफाई होंगे उनमें से 10 गुना लोगों को, जैसे कि यहाँ पर कुल सीटों की संख्या कितनी है मैंने आपको बताया 5008, तो 10 गुना लोग यानी कि कुल मिला के लगभग पचास हज़ार अस्सी लोगों को, पचास हज़ार अस्सी लोगों को बुलाया जाएगा Mains के लिए। और इसके बाद एक लोकल लैंग्वेज टेस्ट होगा, इसका कोई अधिभार नहीं है, वेटेज नहीं है, लेकिन पास होना जरूरी है। तो प्री और Mains के बाद आपको जॉब मिल जाएगी। तो ये जो प्रक्रिया होगी ये 3 महीने के अंदर पूरी कर ली जाएगी, यानी कि जनवरी या फरवरी से आपको आपकी सीट मिल जाएगी, बैंक में जॉब करने का अवसर मिल जाएगा।
प्रीवियस ईयर का जो Cutoff गया था वो अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग गया था। जैसे कि ऐसा है कि अगर आप यूपी के लिए आवेदन कर रहे हैं तो यूपी का Cutoff अलग होगा, दिल्ली का अलग होगा, उत्तराखंड का अलग होगा, राजस्थान का अलग होगा, इस प्रकार से। जनरली जो दिल्ली का Cutoff है सबसे हाई गया था, जनरल के लिए 83 था, गुजरात का था 64.5 यानी कि काफ़ी कम था, यूपी का कितना था 81.25 था, OBC का 78 था। तो प्रतियोगिता तो निश्चित रूप से कड़ी होगी, तो इसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। देखो ये प्री का Cutoff है, मेंस का जो Cutoff है वो थोड़ा सा और भी आगे जा सकता है। अबाउट आपको 85 प्लस अंक मेंस में गेन करने होंगे, लेकिन जो सिलेबस है उसके मुताबिक अगर आप देखेंगे तो आसानी से गेन किए जा सकते हैं। प्री की जो परीक्षा होगी इसमें कुल 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, 100 अंकों की परीक्षा होती है, एक घंटे की परीक्षा होगी, समय एक घंटे का मिलेगा। गलत उत्तर देने पर एक चौथाई अंक आपके काटे जाएंगे। क्वेश्चन पेपर तीन पार्ट में होगा, इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग। इंग्लिश से 30 प्रश्न होंगे जिसके लिए आपको 20 मिनट मिलेगा। मैथ के लिए 35 प्रश्न होंगे, 20 मिनट समय मिलेगा। रीजनिंग के लिए 35 प्रश्न होंगे, 20 मिनट का समय मिलेगा। आपको बता दें कि जो परीक्षा होती है यह कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर होगी। और मेंस, तो मेंस में मैंने आपको बताया था कि लगभग पचास हज़ार लोग जो है मेंस परीक्षा में शामिल होंगे। तो कुल मिला के 190 प्रश्नों को आपको 2 घंटे 40 मिनट में हल करना है, जिसके लिए कुल पूर्णांक होगा 200। नेगेटिव मार्किंग रहेगी एक चौथाई 0.25। तो इसमें जो प्रश्न आएंगे जनरल और फाइनेंशियल अवेयरनेस के 50 प्रश्न होंगे, 50 नंबर, 35 मिनट का समय मिलेगा आपको। जनरल इंग्लिश के लिए आपको 40 प्रश्न दिए जाएंगे, 40 नंबर का प्रश्न होगा, 35 मिनट। मैथ के लिए 50 प्रश्न होंगे, 50 नंबर, 45 मिनट। रीजनिंग और कंप्यूटर से 50 प्रश्न होंगे, 60 अंक होंगे इसके लिए और 45 मिनट का समय आपको मिलेगा। तो ये प्री का सिलेबस हो गया, ये मेंस का सिलेबस हो गया। और आपको ये फिर से याद दिला दें कि मुख्य परीक्षा में सीटों की संख्या के 10 गुना छात्रों को बुलाया जाएगा। मुख्य परीक्षा में कुल कितने अभ्यर्थी शामिल होंगे तो 50,080 छात्र बुलाए जाएंगे मुख्य परीक्षा के लिए। अच्छा हाँ, सैलरी कितनी मिलती है तो देखो सैलरी की शुरुआत जो होती है वो 19,900, मतलब 20,000 पकड़ लो, 20,000 से 30,000 के बीच में आपको शुरुआती दौर में सैलरी मिलेगी, फिर ये सैलरी बढ़ती जाती है। तो कैसे करें तैयारी, तो तैयारी के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। आपको बेसिकली बता दें कि प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है उसको देखिए, मॉक टेस्ट लगाइए और आप अपनी तैयारी प्रॉपर तरीके से करते रहिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much, have a great day. आप सभी के लिए मंगल शुभकामनाएं। जय हिंद।